हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। medical Hub में आप सबका वेलकम है। आज हम न्यू टॉपिक के साथ हैं, Limiting Reactant। ठीक है, तो Limiting Reactant क्या होता है? Limiting Reactant होता है जो ऐसा रिएक्टेंट जो कि प्रोडक्ट बनाने में काम आए, हेल्प दे हमको प्रोडक्ट की जो वैल्यू कैलकुलेट करने में। ठीक है, और Limiting Reactant वो होता है जो टोटली कंज्यूम हो जाए। टोटली जो कंज्यूम होगा, कोई भी रिएक्टेंट तीन चार दो भी दिए हमारे पास, जो टोटली कंज्यूम होगा वो हमारा Limiting Reactant होगा। ठीक है, अब इसको कैसे ज़ाहिर करें, कैसे करेंगे, हम थोड़ा problems भी करेंगे इसके और एक और पॉइंट पढ़ेंगे। तो Limiting Reactant वो है जो कि solution को इजीली फाइंड करने में मतलब कि हेल्प दे, जो कि स्टोइकियोमेट्री के कैलकुलेशन, जो कि मास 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 वॉल्यूम और वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशनशिप से नहीं मालूम कर सकते, उसको हम मालूम करने के लिए Limiting Reactant यूज़ करते हैं। तो अब आपको कैसे मालूम हो कि Limiting Reactant क्या है और कौन सा Limiting Reactant होगा। सपोज करो कि हमारे पास एक क्वेश्चन है या इक्वेशन है हमारे पास, और इक्वेशन क्या है, A plus B plus C, ठीक है, जो कि हमारे हमें देता है सी प्लस डी। ठीक है, सपोज करो हमें सी के बारे में मालूमात चाहिए, सी की वैल्यू चाहिए, सी प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट के हमें मालूमात चाहिए, जबकि हमारे पास ये तीन गिवन है, ए बी एंड सी, तीन गिवन है और एक की चाहिए, तो हम किसको लेंगे, सी को लें, बी को लें या ए को लें, किसको लें? अ-, अगर एक को मिल, एक मिली होती, अगर सी मिला होता तो हमें सी मालूम हो जाता, अगर बी मिला होता तो बी मालूम हो जाता, ई टी सी जो भी है। ठीक है, इसको सी वन कर लो अगर यहाँ पर सी है, तो आपको ये सी वन मालूम करने के लिए इसकिन किसको लें, इसमें से वो हम लेंगे रिएक्टेंट जिसको हम कहेंगे Limiting Reactant, जो टोटली कंज्यूम हो जाएगा फर्स्टली और जिसकी वैल्यू कम होगी। अब हम क्वेश्चन करेंगे, वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि Limiting Reactant है क्या और कौन सा Limiting Reactant होगा ए बी और सी में। मैं क्वेश्चन आपको लिखने जाऊंगा, उसको हम सॉल्व करेंगे एक सिंपल वे में, ट्रिकी वे में। लास्ट तक वीडियो को देखना, अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो ठीक है, आते हैं क्वेश्चन पर। सो गाइस, हमारा एग्जाम्पल रेडी है जो हम Limiting Reactant को सॉल्व करेंगे। आपको कैसे बताएं, कैसे समझना है। ठीक है, तो देखो आप, sodium thiosulphate N A two S two O three can be prepared by reaction given. ये रिएक्शन हमारे पास मिला हुआ है जहाँ जिससे हमारे पास सोडियम थायोसल्फेट बन रहा है। तो उसमें हमारे पास तीन रिएजेंट्स हैं, ए बी और सी, जो मैंने आपको पीछे बताया। ठीक है, ए बी एंड सी। तो इसमें से हम तीनों के ही मिले हुए हैं। हमारे पास गिवन डेटा क्या है, दो सौ ग्राम हमारे पास मिला है एन ए टू, जो कि हम ऊपर लिखते हैं, लिखेंगे। इसका भी दो सौ ग्राम मिला हुआ है। ठीक है, ये डेटा है हमारी, और इसका भी किन-, कितना मिला हुआ है, जो हमारा गिवन होगा वो हम ऊपर लिखेंगे। ये हमें, मैं आपको सम, क-, मतलब कि सॉल्व करने की ट्रिक है, ऊपर लिखेंगे। अब इसका जो मॉलिक्यूलर है फार्मूला या मॉलिक्यूलर जो मास होगा उसको हम नीचे लिखेंगे, एन ए टू एस, जो इस, इसका जो मॉलिक्यूलर मास होगा वो बनता है कितना, सेवेंटी एट। तो इसके पास कितने हैं, कोफिशिएंट टू, तो ये कितना हो जाएगा, वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा ग्राम। ठीक है, इसका मॉलिक्यूलर मास। अब इसको लेंगे हम, तो इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, वन ज़ीरो सिक्स, को कोफिशिएंट नहीं है तो इसका हो गया वन ज़ीरो सिक्स। अब इसका कितना होगा है, फोर कोफिशिएंट है, और एस ओ टू का जो मॉलिक्यूलर मास होता है वो होता है सिक्सटी फोर। तो इसको जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास बन जाएगा टू फिफ्टी सिक्स ग्राम। ओके, अब आते हैं इस पर। अब इसका हमें चाहिए Limiting Reactant, इसका हमें चाहिए कि ये कितना बन रहा है हमारे पास इन, इन तीन रिएजेंट से। तो इसका जो मॉलिक्यूलर मास होगा वो तीन कोफिशिएंट देंगे, one fifty six, one fifty eight इसका होगा मॉलिक्यूलर मास अब निकालना। तो इसको हम सोल्व करने करेंगे तो ये बन जाएगा फोर सेवन फोर ग्राम, ठीक है। ओके, ये आपको डेटा बनानी है, ये आपकी डेटा बन गई। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से मालूम करना है कि री-, Limiting Reactant कौन सा है, इन तीनों में से Limiting Reactant कौन सा है जो ये बना रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, एन ए टू एस से देखेंगे कि ये कितना बन रहा है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर from N A two S, N A two S से कितना बनेगा। देखो एन ए टू एस पर कितने हैं, दो सौ गिवन है और इसका जो मॉलिक्यूलर मिला है वो हमारे पास वन फिफ्टी सिक्स है, इज इक्वल टू एक्स हमें मालूम करना है जो N A two S two O three का सोडियम थायोसल्फेट का मालूम करना है, और उसका जो है वो हमारे पास कितना निकलता है फोर सेवन फोर, ठीक है। ये हमारा निकला इतना। अब इसको अगर सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू आपके पास आएगी six zero six point seven gram. ये आ गई हमारी एक्स की वैल्यू, मतलब कि सोडियम थायोसल्फेट की वैल्यू आ गई किसके ज़रिए, N A, N A two S. ये हमारा पहला, पहला रिएजेंट। अब दूसरा रिएजेंट हमारा है वो है from N A two C O three, इससे हम मालूम करेंगे। तो N A two O zero C O three जो है उसमें से हमने देखो दो सौ, दो सौ मिले हैं, दो सौ गिवन है हमारे, और जो मॉलिक्यूलर उसका था वो one zero six is equal to X upon four seven four जो उसका मॉलिक्यूलर है सोडियम थायोसल्फेट का। तो इसको अब सॉल्व करेंगे तो हमारे पास एक्स की वैल्यू जो मिलेगी वो कितनी मिलेगी, eight nine four point three gram. ये हमारी एक्स की वैल्यू बन गई किस, किसके हिसाब से, N A two C O three के हिसाब से। अब हम आएंगे थर्ड पर, जो हमारा बचा है कौन सा बचा है, from, uh, from S O two, जो हमारा थर्ड रिएजेंट है, इसके हिसाब से। इसके हिसाब से हम देखेंगे तो इसका भी गिवन कितना है, दो सौ है, और इसका मॉलिक्यूलर जो निकला था वो टू फिफ्टी सिक्स निकला था। तो इसको, अ, एक्स की वैल्यू मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, तो एक्स का इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका जो जवाब आएगा वो बनेगा, अ, इसका जवाब जो बनेगा वो होगा seven three, three seven zero point three gram. तो यहाँ पर देखो इन तीनों के हिसाब से हमारा मिल गया है कि सोडियम थायोसल्फेट का कितना। अब सिर्फ मालूम ये करना है कि हमारे पास Limiting Reactant कौन सा है, N A two S, N A two C O three है या S O three, S O two है, ठीक है। तो यहाँ पर Limiting Reactant को कैसे मालूम, Limiting Reactant वो होता है जो इंटायरली कंज्यूम होता है। तो कंज्यूम वही चीज़ होगी जो कम होगी, जो कम चीज़ होगी वो पहले कंज्यूम हो जाएगी कम टाइम में, और जो ज़्यादा होगी उसको ज़्यादा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर देखो इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू, इन तीनों में से वैल्यू किसकी बड़ी छोटी है, इसकी छोटी वैल्यू है, इन दोनों की बड़ी है। तो ये दोनों जो होंगे वो कंसीडर होंगे एक्सिस में, और जो हमारा एस ओ टू जो होगा वो हमारा होगा ल-, क्या होगा, Limiting Reactant होगा। तो Limiting Reactant वही होता है जो छोटी वैल्यू होती है हमारी। तो छोटी वैल्यू कौन सी मिली हमारे पास, एस ओ टू की मिली। और जो हमारा कौन से बचे हैं, N A two S and N A two C O three जो है वो हमारे है एक्सेस, ठीक है। ये हो गया हमारा लिमिटिंग, मतलब कि ये एस ओ टू जो है ना वो पूरा कंज्यूम हो जाएगा, बाकी बचा है हमारे पास एक्सेस। तो एक्सेस में से हमें देखना है कि एक्सेस की जो वैल्यू है गिवन 200 ग्राम और 200 ग्राम दोनों के है, तो इनमें से कितना इनका जो है वो कंज्यूम हुआ है या कितना इनका जो कंज्यूम हो गया है सोडियम थायोसल्फेट को मालूम करने की यूज़ कितना हुआ है, अनयूज़ कितना हुआ है, उसके बारे में आपको बताऊँगा, ठीक है। तो नेक्स्ट पेज पे आते हैं। देखो Limiting Reactant हमारे पास एस ओ टू मिला और जो एक्सेस मिले हैं ये दोनों मिले हैं एक्सेस, ठीक है। इसमें से मैं एक करूँगा, एक आपको करना पड़ेगा जो एक्सेस है उसको। अब यूज़ और अनयूज़ देखेंगे कितना यूज़ हो गया है और कितना बच गया है। तो हम इसके लिए हम एक वे यूज़ करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे कि Limiting Reactant जो होता है हमारा वो इस साइड लिखेंगे, उसके बाद हमारा जो एक्सेस है वो हम लिखेंगे इस साइड लिखेंगे। तो हमारे पास जो Limiting Reactant था वो एस ओ टू था और इसका मॉलिक्यूलर जो मास था वो हमारे पास कितना निकला था, मॉलिक्यूलर मास था हमारे पास 256 ग्राम, ये हमारा था इसका। और जो हमारे पास एक्सेस था उसका मॉलिक्यूलर मास कितना था, एक्सेस हमारे मैं कौन सा ले रहा हूँ, मैं ये ले रहा हूँ, ठीक है, इसका मैं solution कर रहा हूँ, आपको इसका solution करना होगा। तो इसका जो एक्सेस का जो मॉलिक्यूलर मास था वो कितना था, 106 ग्राम। अब देखो 256 ग्राम हमें 106 ग्राम देता है, तो एक ग्राम हमें कितना देगा, एक ग्राम हमें देगा 106 डिवाइड बाय 256, ठीक है, ये हमें दिया एक ग्राम। और हमें जो गिवन है, जो गिवन कितनी थी two N A two S C O three की गिवन जो कितनी वैल्यू थी 200 ग्राम हमें गिवन जो मिला हुआ था क्वेश्चन में। तो हम ऐसे कहेंगे कि 200 ग्राम हमें कितना देगा, 106 divide by 256 multiply by 200, ये हमें देगा कि 200 ग्राम में से हमें इतना देगा। तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी 117, आप इसको सॉल्व करेंगे one one seven point, sorry one one seven नहीं आएगा, 82.81 ग्राम आएगा इसका। ये हमारे पास आ गया, किसकी वैल्यू आ गई N A two C O three, जो कि एक्सेस में था और ये Used वैल्यू है, मतलब कि जो 200 ग्राम में से 82.81 ग्राम यूज़ हुआ है। और अब आएंगे हम देखेंगे कि अनयूज्ड कितना है, अनयूज्ड। तो अनयूज्ड के लिए हम क्या करेंगे, टोटल जो हमें मिला हुआ है उसमें से माइनस करेंगे Used। तो टोटल हमारे पास कितना था, 200 गिवन था, और उसमें से माइनस करेंगे Used, तो हमें मिल जाएगा अनयूज्ड जो मिल जाएगा वो मिल जाएगा कितना, 117.2 ग्राम मिल जाएगा। ये हमारा होगा unused N A two C O three का अनयूज्ड होगा, और जो ये होगा हमारा वो होगा हमारा क्या, Used होगा। तो Used और अनयूज्ड भी मालूम हो सकते हैं हमारा एक्सेस में, और Limiting Reactant तो वैसे ही पता है आपको, Limiting Reactant S O two निकल गया। अब बचा है N A two, N A two S, ये बचा है। अब इसको भी इस सेम वे से आपको देखना है कि Used कितना हो गया है इसमें से, ठीक है, और अनयूज्ड कितना हुआ है, इसको आप सॉल्व करना और सॉल्व करके बताना कि कितना हो गया है आपका। तो यहाँ पर मैं फिनिश करता हूँ। इसी एग्जांपल को आप याद करके, इसी एग्जांपल को आप समझ के कोई भी एग्जांपल, कोई भी MCQs, कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो आप इजीली इसी सेम वे से कर सकते हो। तो Limiting Reactant को आप समझ गए होगे इंशाल्लाह, मैं होप करता हूँ। तो यहाँ पर मैं फिनिश करता हूँ। Thank you.